सर्दियों में शकरकंद खाने से होते हैं लाभ। Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। Sweet Potato सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। Sweet Potato में बहुत सारे विटामिन होते हैं जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। शकरकंद खाने में मीठा होता है और कई कलर में आता है, लाल, काला और सफ़ेद रंग में आता है शकरकंद। शकरकंद खाने से हृदय रोग, मधुमेह, मोटापा, इन सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं, वेट लॉस करना चाहते हैं तो वेट लॉस के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है शकरकंद। शकरकंद खाने से बहुत तेज़ी से वेट लॉस होता है, आयरन की कमी को पूरा करता है। चलिए आज हम बनाते हैं शकरकंद का खीर। खीर बहुत ही आसानी से बन जाता है, बिल्कुल गाढ़ी मलाईदार खीर बन के तैयार होता है शकरकंद का। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और अमेजिंग टेस्ट होता है इसका, बहुत ही बढ़िया लगता है शकरकंद का खीर। चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने दो शकरकंद लिया बड़ी साइज़ का, इसको कुकर में हम डाल देंगे उबलने के लिए। तो हमको बहुत ज़्यादा उबालना नहीं है, सिर्फ दो शकरकंद मैंने लिया है बड़ी साइज़ का। इसको हमने दो ग्लास पानी में रख दिया है, सिर्फ एक सीटी आने तक हमको इसे पकाना है। कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे और एक सीटी आने तक पका लेंगे। हमें सिर्फ शकरकंद को सॉफ्ट होने तक पकाना है, बिल्कुल गलाना नहीं है। शकरकंद खाने से इम्यूनिटी मजबूत होती है। शकरकंद में मौजूद calcium, magnesium, phosphorus, potassium, thiamine शकरकंद कोशिकाओं को नष्ट होने से बचाती है। कुकर का ढक्कन मैंने खोल दिया है, अब इसे चेक कर लेंगे। शकरकंद बहुत ज़्यादा गलाना नहीं है, हल्का सा सॉफ्ट होने तक ही पकाना था मुझे। हल्का सा ठंडा होने देंगे, उसके बाद चाकू से हम इस तरह से छिलका इसका छील लेंगे। शकरकंद आप कई तरीके से खा सकते हैं। शकरकंद को उबाल कर इसे हरी चटनी के साथ आप खाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगता है। शकरकंद को उबाल कर आप दूध में मिक्स करके खाएंगे तो भी बहुत टेस्टी लगता है, बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। शकरकंद का छिलका मैंने अच्छे से साफ कर लिया है। अब चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। शकरकंद को मोटे ग्रेटर से हमें ग्रेट करना है। मोटे ग्रेटर से ग्रेट करने से बहुत ही लच्छेदार शकरकंद तैयार होता है। आप देख सकते हैं ना कितना अच्छा ग्रेट हुआ है, बिल्कुल लच्छेदार शकरकंद। लच्छेदार शकरकंद से खीर बहुत ही बढ़िया बनता है, बिल्कुल जैसे रबड़ी होती है ना लच्छेदार, उसी तरह से रबड़ी मलाईदार खीर बनके तैयार होती है शकरकंद की। चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं खीर। खीर बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है गैस पर गर्म होने के लिए। दो चम्मच भर के हम डालेंगे इसमें देसी घी। जो खाने वाली चम्मच होती है ना, उसी चम्मच से मैंने दो चम्मच देसी घी डाला है। अब इसमें छोटी इलायची दो हम डाल देंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे ग्रेट किया हुआ शकरकंद। शकरकंद डालने के बाद इसे हम चलाएंगे, दो से तीन मिनट के लिए चलाते हुए भून लेंगे। बहुत अच्छे से भुनाई करनी है शकरकंद की, जितना अच्छा भुनेंगे उतना ही टेस्टी आपका ये खीर बनके तैयार होगा। रबड़ी जैसा मलाईदार खीर बनाने के लिए इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से हम भून लेंगे धीमे आंच में।
शकरकंद खाने में बहुत मीठा होता है, आप चाहें तो बिना चीनी के भी इस खीर को बना सकते हैं। अगर आपको डायबिटीज़ है तो बिना चीनी के भी आप इस खीर को बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग इसका टेस्ट है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है शकरकंद। लो टू मीडियम आंच में मैंने दो से तीन मिनट के लिए शकरकंद को भून लिया है। अब इसमें डाल देंगे फुल क्रीम दूध डेढ़ लीटर। चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। जैसे जैसे हम मिक्स करते जाएंगे वैसे वैसे ही बिल्कुल गाढ़ा होता जाएगा ये खीर, बिल्कुल गाढ़ी मलाईदार खीर बनके तैयार होगी। जैसे हम लोग रबड़ी बनाते हैं ना, सेम उसी तरह से टेक्सचर होता है इस खीर का और देखने में सेम रबड़ी जैसा लगता है, खाने में भी टेस्ट उसी तरह से लगता है जैसे रबड़ी। अब देखिए काफ़ी गाढ़ा होने के बाद हमने इसमें एक गिलास दूध और डाल दिया है क्योंकि ये खीर बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो गया था। अब एक गिलास दूध डालने के बाद थोड़ा सा हम और पका लेंगे। अब हमें खीर में डालना है चीनी। चीनी मैंने सिर्फ चार चम्मच डाला है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो खीर खाना तो आप इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में चीनी डाल सकते हैं, लेकिन स्वीट पोटैटो मीठा होता है इसलिए मैंने चीनी बहुत कम डाला है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच पिसी हुई छोटी इलायची का पाउडर। अब हमें इसे मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट के लिए और पकाना है धीमे आंच में। खीर में डालने के लिए ड्राई फ्रूट अपने पसंद से ले सकते हैं आप, काजू, बादाम, पिस्ता, जो भी आपको पसंद हो खीर में डाल सकते हैं। मैंने थोड़े से काजू और बादाम लिए हैं, इसे बारीक बारीक काट लेंगे, उसके बाद इसको खीर में हम डालेंगे। तो आप देख सकते हैं ना खीर कितना गाढ़ी मलाईदार लच्छेदार बनके तैयार हुई है। देखने से लग रहा है जैसे आप रबड़ी बनाते हैं ना, रबड़ी जैसे बनती है उसी तरह सेम लग रहा है ये खीर, और खाने में सेम उसी तरह से लगता है टेस्ट उसका रबड़ी जैसा। एकदम गाढ़ी मलाईदार खीर बनके तैयार है फ्रेंड्स। ड्राई फ्रूट डालने के बाद मैंने अच्छे से मिला दिया है। अब हमारा ये लच्छेदार गाढ़ी मलाईदार खीर बनके तैयार है फ्रेंड्स। इसको गर्मा गर्म खाइए और इंजॉय करिए अपने फैमिली के साथ। चलिए इसे सर्विंग बाउल में सर्व कर लेते हैं। लच्छेदार गाढ़ी मलाईदार क्रीमी खीर बनके तैयार है। इसे मैंने सर्व कर लिया है सर्विंग बाउल में। गार्निशिंग मैं काजू बादाम से कर रही हूँ, अपने पसंद से आप कर सकते हैं किसी भी ड्राई फ्रूट से। तो फ्रेंड्स आप भी बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए अपने फैमिली के साथ। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए sweet Potato khir banane ki, तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर कर लीजिएगा। पहली बार चैनल पे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, कोई कंजूसी मत करिएगा। साथ ही बेल आइकन क्लिक कर लीजिएगा, इससे हमारी आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। तो मिलेंगी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.